Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics chapter number 1 lecture number 4, जो हेडिंग है हमारे पास EVIDENCED BASED MEDICINE, है ना। ये अपने आप में आज के टाइम पे बहुत बड़ा टॉपिक होता जा रहा है, ठीक है, यानी कि यहाँ टॉपिक बड़ा नहीं है, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड एक चर्चा का विषय है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट हो गया काफी ज्यादा, ठीक है ना। कहीं ना कहीं ये जो EVIDENCED BASED MEDICINE है, ये जो डॉक्टर्स होते हैं, प्रैक्टिशनर्स, उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है compare to a pharmacist. But yes, pharmacist को भी इसकी नॉलेज होनी चाहिए। तो आओ देखें है क्या। देखो एविडेंस क्या होता है। एविडेंस मतलब होते हैं सबूत, सबूतों पर आधारित। अब तुम्हें ये बात समझ में आ रही होगी, सबूतों पर आधारित दवाइयां किस टाइप के सबूत होंगे। देखो सबूत क्या होते हैं। सबूत का मतलब क्या हो गया है कि पहले रिसर्च हुई होगी या कहीं पे कोई ट्रीटमेंट हुआ होगा, कोई खास तरह के लोगों को, किसी खास बीमारी वाले लोगों को लेकर के उनके ऊपर रिसर्च की गई होगी, दवाइयां दी गई होंगी, ठीक है ना, और फिर वहां से एक निष्कर्ष निकला होगा कि ये दवाइयां ऐसे ऐसे देने पर जो है कहते हैं क्योर जो है जल्दी होता है। तो वो जो एक प्रूफ हो गया हमारे पास, रिसर्च हो गई उसके ऊपर, वो प्रूफ हो गया, ठीक है ना। वो प्रूफ और उस प्रूफ के आधार पर आज के प्रेजेंट टाइम पे आप जब किसी का इलाज कर रहे हैं, ठीक है, उस पेशेंट की कंडीशन और उस रिसर्च को आप कंबाइंड करते हुए एक निष्कर्ष निकालते हैं, ठीक है ना। तो वो होता है हमारा EVIDENCED BASED MEDICINE. सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, हमारे पास ऑलरेडी रिसर्च के आधार पर एक आउटकम आया हुआ है। इस पेशेंट ने जो कंडीशन बताई है, अपनी बीमारियां बताई हैं, उसके आधार पर हमने एक रिसर्च को ढूंढा, उस रिसर्च के आधार पर या उस रिसर्च के आधार पर कौन सी बेस्ट दवाइयां हैं वो हमने निकाली। फिर हमने क्या किया, इन बेस्ट दवाइयों में हमने क्या देखा कि इस पेशेंट की कंडीशन क्या है, ठीक है ना, इसकी पर्सनल कंडीशंस क्या थी, उस बीमारी के साथ साथ कोई और कंडीशन तो नहीं है, बच्चा है, बूढ़ा है, क्या है, उसके साथ मैच करते हुए हमने फिर क्या किया, उन दवाइयों को मर्ज करवाया कि ये बेस्ट रहेगी इसके लिए। अपनी सूझबूझ से जो मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस रहा, यानी कि एज ए डॉक्टर जो मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस था, इन रिसर्च बेस्ड दवाइयों को उस बीमारी के लिए और इस पेशेंट की कंडीशन को मैच करते हुए मैंने एक बेस्ट ट्रीटमेंट निकाली, that is called evidence based medicine. Simple, ठीक है ना। लेकिन हाँ, ये डेफिनेशन के तौर पे इस बात को आप लिख सकते हो जो मैंने अभी बात तुमको हिंदी में बताई है, ठीक है, डेफिनेशन में चल जाएगी। कुछ बातें इसके अंदर हमें और हैं जो समझनी है कि अगर 5 मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है ये, फिर क्या क्या इसके अंदर हमें पॉइंट्स देने पड़ेंगे। तो देखो पहले हम बात समझते हैं एविडेंस। एविडेंस मतलब क्या होता है, पहले बताया मैंने, सबूत, है ना, प्रूफ। एविडेंस मतलब क्या होता है, सबूत या प्रूफ। तो कह रहा है द वर्ड एविडेंस बेस्ड, जो एविडेंस बेस्ड सबूतों पर आधारित, are used to describe lots of thing. अच्छा, यही नहीं, मेडिसिन में ही नहीं, कई सारी जगहों पर हम लोग एविडेंस बेस्ड चीज का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि EVIDENCED BASEDMEDICINE EBM, evidence based practice, कोई प्रैक्टिस हो रही है वो एविडेंस के ऊपर बेस्ड हो रही है।
एविडेंस बेस्ड पॉलिसी, कोई पॉलिसी बनी हो सबूतों के आधार पर बनी है। And in a different part of society evidence based social work, ठीक है, एंड एविडेंस बेस्ड एजुकेशन। तो एविडेंस बेस्ड कुछ भी हो सकता है, जो कोई भी चीज जो सबूतों के आधार पर, अ, की जाती है उसको हम एविडेंस बेस्ड कह देते हैं। क्लियर हो गया एविडेंस बेस्ड का क्या मतलब है? सिंपल सी चीज थी, बच्चा कई बार बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। अब द अंडरलाइंग प्रिंसिपल, कुछ भी हो एविडेंस बेस्ड जहां लग गया शब्द, उसका एक बेसिक सिद्धांत क्या है, हर जगह सेम होता है, है ना। The underlying principle are same, जो सिद्धांत है जब एविडेंस बेस्ड का वो सेम होता है, बस फील्ड बदल जाती है, ठीक है। The concept is about, concept क्या है, making sure that when decisions are made, ये श्योर करना कि जब हम डिसीजन ले रहे हैं they are made on the basis of, वो किसके आधार पर लिए जाएंगे, वो हमारे जो डिसीजन होंगे वो बनेंगे किसके आधार पर, the most up to date solid, सबसे ज्यादा लेटेस्ट अप टू डेट जो अभी की जो हमारे पास क्या होगा इंफॉर्मेशन होगी, सॉलिड होगी, उसमें कोई भी, अ, इफ बट के चांसेस नहीं होंगे, रिलायबल होगी, भरोसे लायक होगा, साइंटिफिकली प्रूफ्ड होगा, ठीक है ना। उसके आधार पर जो हमारी क्या बनेगा, डिसीजन बनेगा, वही क्या कहलाता है, मतलब जो एविडेंस बेस्ड होता है उसका प्रिंसिपल ही यही है, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन एकदम सॉलिड हो, रिलायबल हो, साइंटिफिकली बेस्ड हो। In the case of medicine और हेल्थ, अगर मेडिसिन और हेल्थ की बात करें, these are the decision about the care of individual patient. जब मेडिसिन और हेल्थ की बात करते हैं तो यहां पे हमें डिसीजन किसके ऊपर लेना होता है, एक इंडिविजुअल पेशेंट के केयर की, हमें उसका ध्यान रखना है, उसके आधार पर हमें एविडेंस बेस्ड क्या करनी होती है, मेडिसिन देनी होती है। सिंपल कॉन्सेप्ट। आगे आते हैं, डेफिनेशन की बात कर लें थोड़ा सा थ्योरेटिकल, यानी कि लिखने के पर्पज से क्या रहेगा। आ सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक एक कायदा अनुसार, नियम अनुसार, अप्रोच टू मेडिसिन, मेडिसिन का एक सिस्टमेटिक अप्रोच है ना। जो एक्चुअली एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताऊं, जब एक मेडिसिन दी जाती है, आज के टाइम पे क्या है, डॉक्टर सीधा हैवी एंटीबायोटिक चला देते हैं बहुत से डॉक्टर, बट कायदा क्या कहता है कि जब पेशेंट जाता है तो सबसे पहले लो लेवल से स्टार्ट किया जाता है। सबसे पहले लो लेवल का एंटीबायोटिक, अगर उसने काम नहीं किया है तो हाई लेवल का। लेकिन आज के टाइम में कॉम्पिटिशन इतना है कि अगर पेशेंट, अच्छा पेशेंट को भी सब्र नहीं होता है, दो दिन में अगर एक दिन में भी रिलैक्स नहीं पड़ा एक खुराक खा करके, वो तुरंत शाम तक डॉक्टर बदल देगा। और जिस डॉक्टर, दूसरे डॉक्टर के पास वो जाएगा और बोलेगा कि हमने दवाई खाई थी आराम नहीं पड़ा, तो दूसरा डॉक्टर सीधा उसको हैवी डोज दे देता है। फिर तो कहीं ना कहीं वो चीजें क्या होती हैं, गड़बड़ हो जाती हैं। ये वो एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस नहीं है एक्चुअली, ठीक है ना। और हो क्या रहा है, जब इस तरह की कंडीशन क्रिएट होती हैं तो बहुत सारी एंटीबायोटिक बेवजह दी जा रही हैं, जिसकी वजह से जो बैक्टीरिया है वो रेजिस्टेंट होते जा रहे हैं। वायरल डिजीज की बात करें अगर लोग, अगर हम लोग, तो वायरल डिजीज के लिए कोई भी एंटीबायोटिक काम नहीं करती है, लेकिन जबरदस्ती डॉक्टर्स क्या है, एंटीबायोटिक देते हैं वायरल केस में, ठीक है ना। उनके ट्रीट करने के तरीके अलग होते हैं वायरल डिजीज के, ठीक है। तो सब नहीं करते, मैं बता रहा हूं, लेकिन कुछ लोग करते हैं। Systematic approach to medicine in which doctors and the health care professionals, अब हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स में हम भी आ जाते हैं, यानी कि फार्मासिस्ट भी आ जाते हैं, तो एक सिस्टमेटिक अप्रोच होती है मेडिसिन के लिए जिसमें डॉक्टर और हेल्थ केयर प्रोफेशनल होते हैं, यूज करते हैं बेस्ट अवेलेबल साइंटिफिक एविडेंस। बहुत सारे एविडेंस होंगे, अब देखो पढ़ना पड़ेगा, ये एविडेंस भी है, ये भी है, ये भी है, जो सबसे बेस्ट होगा। अब जब चार को पढ़ोगे टाइम तो लगेगा नो डाउट, लेकिन उसमें तुम सबसे बेस्ट निकाल पाओगे, है ना, उसमें सबसे बेस्ट निकाल पाओगे। तो best available scientific evidence from clinical research, दसियों रिसर्च हुई है, पढ़नी पड़ेंगी, जो सबसे बेस्ट डाटा होगा उसको हमें निकालना पड़ेगा। टू हेल्प मेक डिसीजन, और वो जो रिसर्च होगी, जो बेस्ट रिसर्च, वो हेल्प करेगी डिसीजन लेने में about the care of individual patient. एक इंडिविजुअल पेशेंट की केयर करने में, ध्यान रखने में, यानी किस तरह ध्यान रखता है डॉक्टर, दवाइयों की हेल्प से। आप फिजिशियन क्लिनिकल, फिजिशियन मतलब डॉक्टर हो गया, क्लिनिकल एक्सपीरियंस, जो एक डॉक्टर का खुद का क्लिनिकल एक्सपीरियंस भी है, मैंने बताया था ना, रिसर्च और उस डॉक्टर का खुद का एक्सपीरियंस मिला करके हम उस पेशेंट के अकॉर्डिंग, पेशेंट की उस दिक्कत के साथ साथ और क्या क्या दिक्कतें हैं उसके अकॉर्डिंग फिर उसको हम लोग क्या करते हैं, मेडिसिन देते हैं। एंड द पेशेंट्स वैल्यू, है ना, ये देखो एक बात आ गई, पेशेंट्स वैल्यू एंड प्रीफरेंसेस, उसकी क्या वैल्यूज हैं और क्या प्रेफरेंसेस है, वो चाहता क्या है इस बीमारी को लेकर के, क्या चाहता है कि दवाई से ठीक हो जाए, या वो चाह रहा है कि दवाइयां कम खानी पड़े, या क्या चाह रहा है वो डॉक्टर से। And are also important in the process of using the evidence to make decision, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं क्या है, क्या कह रहा है ये, फिर से देख लेते हैं। एक सिस्टमेटिक अप्रोच है मेडिसिन का in which doctors and other health care professional use best available scientific evidence. जो डॉक्टर्स और अदर प्रोफेशनल्स हैं वो बेस्ट अवेलेबल साइंटिफिक एविडेंस का यूज करते हैं, ठीक है ना, to make decision about the care of patient. A physician's clinical experience and patient's value and preferences are also important in process of decision making, ठीक है ना। Using the evidence making decision, the use of evidence based medicine may help plan the best treatment. जब हम लोग EVIDENCED BASED MEDICINE का यूज करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, बेस्ट ट्रीटमेंट को प्लान, प्लान कर सकते हैं, सबसे अच्छा ट्रीटमेंट कौन सा है, and improve quality of care, जो हम लोग केयर करना चाहते हैं उसकी क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हैं, एंड पेशेंट्स आउटकम, यानी कि जो उसको आउटकम आएगा, उसका इफेक्ट आएगा, उसको हम लोग बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो एक डेफिनेशन ये होगी। दूसरी बात करें हम, अगर हम लोग, आ, ठीक है, तो देखो, आ, कई बार तुम लोगों को एक इस तरह से मिल जाएगा, EBM लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है, और इस तरह गोला लगा हुआ मिलेगा, उसमें एक तरफ लिखा रहता है पेशेंट्स वैल्यू, ठीक है, एक्चुअली गलत हो गया ये, और ये तीन गोले रहते हैं इस टाइप से, ये भी गड़बड़ हो गया, ठीक है, ये तीन गोले रहते हैं, पेशेंट वैल्यू, और यहाँ पर क्या हो गया, जो फिजिशियन का अपना क्लिनिकल एक्सपीरियंस रहता है, ठीक है ना, डॉक्टर्स, और यहाँ पे क्या आ जाता है, रिसर्च आ जाता है। इन सबको मिला करके पेशेंट की वैल्यू को भी ध्यान रखेगा, ये भी ध्यान रखा जाता है, ये भी ध्यान रखा जाता है, तो बनता है हमारा क्या, EVIDENCED BASED MEDICINE। तो तीनों चीजों को कंबाइन किया जाता है, यहाँ पे वो तीनों चीजों को कंबाइन किया हुआ है। कौन कौन सी तीनों चीजें हैं, है ना, clinical experience, patients value and scientific evidence. इन तीन चीजों को कंबाइन करके क्या बनता है हमारा, EVIDENCED BASED MEDICINE बनती है। आगे आते हैं, दूसरी डेफिनेशन क्या हो सकती है, EVIDENCED BASED medicine has been described as the conscientious. इसको हम कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं, कंसेंटियस, विवेकशील, दिमाग का इस्तेमाल करना या ईमानदार तरीके से इस्तेमाल करना, ये नहीं कि अपना उसमें फायदा देख रहे हैं। एक्सप्लिसिट, स्पष्ट होना चाहिए, एंड जुडिशियस, उचित या न्यायसंगत होना चाहिए। Use of current based evidence in making decision, ठीक है। तो EVIDENCED BASED medicine has been described as the conscientious, ठीक है, conscientious, explicit and judicious use of current. जो हमको करंट बेस्ट एविडेंस है उसको हम लोगों को कंसाइंटियस, एक्सप्लिसिट और जुडिशियस तरीके से इस्तेमाल करते हुए अपने क्या लेने हैं, डिसीजन लेने हैं about the care of individual patient. Care of individual patients को करने के लिए यानी केयर करने के लिए जो डिसीजन लेने हैं वो तीन चीजों का ध्यान रखते हुए करने हैं, कंसाइंटियस, एक्सप्लिसिट और जुडिशियस। ये तीन चीजों का ध्यान रखते हुए हमें जो बेस्ट एविडेंस है उसका इस्तेमाल करना है। It is a method of solving clinical problem. ये एक तरह का क्या होगा, क्लिनिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका हो गया। That stresses the examination of clinical research rather than, जो स्ट्रेस देती है, जो जोर देती है कि एग्जामिनेशन ऑफ क्लिनिकल रिसर्च, आप जो रिसर्च है उसको एग्जामिन करें, उसको जांचें, पुरानी रिसर्च क्या रही है या क्या एविडेंस आया है, रैदर देन बजाय इसके relying on intuition and clinical experience alone, बजाय इसके कि आपका मन कह रहा है नहीं ये ऐसा रहेगा तो ऐसा कर लेंगे, अच्छा ये दिक्कत है तो हम ऐसा कर लेते हैं, ये नहीं काम करना है। या हमारा जो पुराना क्लिनिकल एक्सपीरियंस है, हमारा खुद का अकेले का जो क्लिनिकल एक्सपीरियंस है, उसको उसके आधार पर भी डिसीजन नहीं लेने हैं हमको, उसको जो हमारा एक्सपीरियंस है उसको हमको रिसर्च के साथ मिलाते हुए डिसीजन लेने हैं। That is EVIDENCED BASED medicine. Clear है, समझ में आ गया? नीड क्या है, the need of EVIDENCED BASED medicine. देखो क्लियर कट समझ में आएगा। Medical research is continually discovering improve treatment, लगातार इंप्रूव ट्रीटमेंट डेवलप होते जा रहे हैं, है ना। मान लो आज से एक डॉक्टर ने 40 साल पहले एमबीबीएस करी होगी, उस समय क्या ट्रीटमेंट रही होंगी, क्या दवाइयां रही होंगी, और आज की डेट में नए नए ट्रीटमेंट, नई नई थेरेपीज, नई नई मेडिसिन आ चुकी हैं। अब क्या वो उसी के आधार पर करेगा या नए के आधार पर करेगा? ऑब्वियसली बात है नए के आधार पर करेगा, है ना। तो कंटिन्यूअली डिस्कवरिंग इंप्रूव ट्रीटमेंट, लगातार नए ट्रीटमेंट डिस्कवर होते जा रहे हैं, नए तरीके ईजाद होते जा रहे हैं, थेरेपी, इसकी वजह से हमें EBM को अपनाना पड़ेगा। EBM को अपनाएगा तो नई रिसर्च जो आती जा रही है उनको डॉक्टर को रीड करना ही पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। प्लस जो नई कंपनीज वगैरह होती हैं, जो नई मेडिसिन आती है, उनके जो मार्केटिंग हेड्स होते हैं वो भी जाकर क्या करते हैं, उसका प्रचार कर देते हैं।
Research findings are often delayed in being implemented into clinical practice. जो रिसर्च की फाइंडिंग होती है वो अक्सर क्या होती है, देर हो जाती है। मान लो आज की डेट में रिसर्च चल रही है, इसकी जो फाइंडिंग आई है often delayed in being implement, इसको इंप्लीमेंट होने में, क्लिनिकल प्रैक्टिस में इंप्लीमेंट होने में कई बार क्या होता है, दे-, आ, देरी हो जाती है, लेट हो जाता है। तो ऑब्वियसली बात है जो रिसर्च बहुत पहले हो चुकी है वो इंप्लीमेंट बहुत देर में हो रही है, तो एक गैप जो बीच का मेंटेन हो गया वो भरना पड़ेगा, यानी कि ठीक है ना। और जब तक वो इंप्लीमेंट हो रहा हो सकता है तब तक कुछ नया आ जाए। बात समझ में आ रही है। Clinician must stay current with changing therapy. Clinician को करंट थेरेपी, जो लगातार चेंज होती जा रही थेरेपी है ना, इलाज करने के तरीके लगातार बदलते जा रहे हैं। बात समझ में आ रही है। जैसे हम बात करें पहले जो पित्त की थैली की पथरी होती थी, गॉल ब्लैडर स्टोन, उसके लिए पेट में पूरा कट ही लगाना पड़ता था। अब क्या है, पूरा कट ना लगाते हुए तीन कट लगा के, एक दो तीन, एक से कैमरा डालते हैं, औजार डालते हैं, पाइप डालते हैं और उससे थैली को निकाल लिया जाता है। और पहले क्या था, पूरा कट लगाया जाता था, है ना। तो चेंज हो रहा है, सारा चीजें चेंज होती चली जा रही हैं। Evidence based practice has been shown to keep clinicians up to date. जो एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस होती है वो क्लिनिशियंस को, यानी कि जो डॉक्टर्स हैं उनको अप टू डेट रखती है। तो यही वजह है, अप टू डेट रहेंगे तो पेशेंट को सबसे ज्यादा फायदा होगा। तो कहीं ना कहीं एक बात तुम लोगों को समझ में आ रही होगी, जितनी भी चीजें चल रही हैं कहीं पर भी किसी का फायदा नहीं है सिवाय पेशेंट के। हमने पूरी फार्मेसी पढ़ ली अभी तक जितनी, ठीक है ना, जो, जो फार्मेसी पढ़ रहे हैं, जो डॉक्टर्स काम कर रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पेशेंट के बेटरमेंट के लिए। अब उसमें ये एक अलग बात है कि पेशेंट को बेचारे को पैसा देना पड़ता है, कुछ लोग बेचारे बहुत गरीब होते हैं, वो एक अलग बात होगी, लेकिन जो भी चीजें की जा रही हैं वो पेशेंट के हेल्प के लिए की जा रही हैं। ओके, आगे आते हैं। अब क्या अप्रोच है EVIDENCED BASED MEDICINE का, अप्रोच क्या है, कैसे एज ए डॉक्टर, ठीक है, मैं EVIDENCED BASED MEDICINE को अप्रोच कर सकता हूं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो स्टेप वन में सबसे पहले defining a clinically relevant questions. एक पेशेंट आएगा तो कुछ क्वेश्चंस क्रिएट करने पड़ेंगे, क्या बीमारी है, कैसे क्या उसमें डायग्नोज किया जाएगा उसको, ठीक है ना, उसकी क्या कंडीशन है पर्सनली, उस बीमारी के अलावा और क्या दिक्कतें हैं उसको, ठीक है ना। Doctor searches for information to find correct diagnosis, ठीक है ना, ऐसी इंफॉर्मेशन क्रिएट करेगा, ऐसे क्वेश्चंस अराइज होंगे, उसके पास कुछ क्वेश्चंस होने चाहिए जिससे कि वो एग्जैक्ट उसकी दिक्कत, एग्जैक्ट उसकी प्रॉब्लम क्या है वहां तक पहुंच सके, है ना। कई बार क्या होता है, पेशेंट कहता है सर माथे में दर्द है, यहां दर्द है, वहां दर्द है, दिक्कत कुछ और होती है, है ना, दर्द बॉडी में कई बार कहीं और भी होता है, है बुखार, शरीर टूट रहा है या माथे में दर्द हो रहा है, हो सकता है बुखार की वजह से हो। तो एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है उसको वहां तक पहुंचना है, पहला स्टेप। जब वो उस एग्जैक्ट प्रॉब्लम तक पहुंच गया तो उस प्रॉब्लम के ऊपर based searching, searching for the best evidence. अब जो प्रॉब्लम उसने ढूंढ ली है उस प्रॉब्लम के ऊपर बेस्ड जो रिसर्चेस हैं, जो एविडेंस है, उसको ढूंढेगा। Doctor searches for evidences to support the finding from the step one. जो स्टेप वन में इसने फाइंडिंग करी है उसके ऊपर बेस्ड कुछ अपने सर्च ढूंढेगा वो, है ना, रिसर्च ढूंढेगा वो। अब स्टेप थ्री में क्या करेगा, assess the quality of evidence. अब मान लो उसने सर्च किया, और उसे आठ दस तरह की रिसर्च मिल गई, तो उसको अब क्या करना है, क्वालिटी ऑफ एविडेंस, जो उसने तीन चार तरह की रिसर्च देखी पड़ी, उसको ये डिसाइड करना है सबसे बेस्ट कौन सी है और रिलायबल कौन सी है ना। डॉक्टर इंश्योर सुनिश्चित करेगा the quality and reliability is high. वो जिस रिसर्च को पढ़ करके अपने आगे प्रोसेस करेगा उसकी क्वालिटी और रिलायबिलिटी हाई होनी चाहिए। Step four, acting on the evidence to form clinical decision, ठीक है ना। अब जब उसने उसके ऊपर भरोसा कर लिया, अब वो क्या लेगा, क्लिनिकल डिसीजन लेगा। अब क्लिनिकल डिसीजन लेने के लिए ऊपर के तीन स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। रिसर्च, ठीक है ना, क्या उसने डायग्नोज किया, पेशेंट से बात करेगा, ठीक है ना। Based on step one two three, patient and doctor jointly make an informed treatment decision. अब दोनों मिलकर के पेशेंट का उससे बात बात करके बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है वो जज किया जाएगा। स्टेप नंबर फाइव में एवोल्यूटिंग द प्रोसेस, जब ट्रीटमेंट हो गई अब प्रोसेस को देखा जाएगा, क्या पेशेंट को फायदा हो रहा है। Doctor and patient assess if the intended outcome, जो आउटकम चाहते हैं हम लोग, जो निष्कर्ष चाहते हैं, इज अचीव्ड एंड एडजस्ट, क्या वो अचीव हुआ नहीं हुआ है तो कुछ एडजस्टमेंट अगर हो सके तो एडजस्टमेंट करते हुए ट्रीटमेंट में डिसीजन अकॉर्डिंगली इफ नीडेड, जो उसमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत है अकॉर्डिंगली जरूरत के अनुसार वो हम उसमें कर देगा डॉक्टर, और उसको क्या करेगा, उसके आउटकम को इंक्रीज कराएगा, यानी कि उसके इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करा देगा, किसके, पेशेंट के ट्रीटमेंट की। तो इस तरीके से ये फाइव स्टेप मॉडल है, ठीक है ना। क्या कहते हैं इसको हम लोग, five steps model of evidence based medicine. Clear है, बात समझ में आ रही है? चलें आगे। अब जो एविडेंस है, लेवल्स ऑफ एविडेंस, एविडेंस के लेवल ना इस तरह से पिरामिड के तौर पे दिखा रखे हैं। ये जो ऊपर वाले होते हैं ना, ये सबसे ज्यादा रिलायबल होते हैं, सबसे ज्यादा भरोसे के लायक होते हैं। ये नीचे वाले उतने रिलायबल नहीं होते हैं। तो अब जानते हैं हम लोग कि लेवल्स ऑफ एविडेंस, एविडेंस सबूतों के जो लेवल है वो किस किस आधार पर हो सकते हैं और सबसे अच्छा कौन से होंगे और लेस रिलायबल कौन से होते हैं। तो देखो, सबसे लेस रिलायबल होते हैं एडिटोरियल एंड एक्सपर्ट ओपिनियन, ठीक है ना, सबसे नीचे आगे इसीलिए तो कह रहा है this evidence based on the opinions of a panel of experts. जो एक्सपर्ट्स का पैनल होगा, मान लो एक हार्ट का ट्रीटमेंट करने वाले लोग हैं, दस पंद्रह लोग मिल करके आपस में बात करते हुए एक अपनी ओपिनियन दे रहे हैं अपने अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस के आधार पे कि हाँ ये बेस्ट तरीका, ये बेस्ट तरीका, और उसके आधार पर उन्होंने क्या किया, अच्छा जो सब में कॉमन आ गया उसको निकाल करके उन्होंने एक बेस्ट तरीका बना दिया। That is called editorial and expert opinion. अब उसमें कोई रिसर्च तो थी नहीं, उसने उन्होंने अपने अपने क्लिनिकल उसके आधार पर कर लिया कि उनको इस, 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 इस तरीके के पेशेंट मिले, उसके आधार पर उन्होंने अपना डिसीजन दे दिया। तो ठीक है, सही भी हो सकता है, बट उतना ज्यादा एक्यूरेट नहीं होगा ये, ठीक है। फिर आते हैं case series and case reports. क्या होता है ये?
Case series are descriptive studies, है ना, डिटेल स्टडी हो गया, following one small group of people. इस केस सीरीज में देखो ध्यान दो क्या है, डिस्क्रिप्टिव स्टडीज है following one small group of people, एक छोटे से लोगों का समूह होता है, उसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं, स्टडी करते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम है, कैसे कैसे क्या इंप्रूवमेंट आ रहे हैं, ठीक है, वो सारी हम लोग उसके ऊपर रिसर्च करेंगे। They are additions और सप्लीमेंट ऑफ केस रिपोर्ट्स। ये जो होता है केस रिपोर्ट का सप्लीमेंट होता है। कैसे, केस रिपोर्ट क्या है? A case report is a detailed report of the symptoms, sign, diagnosis, treatment and follow up of an individual patient. Case report के अंदर ये सारी चीजें आती हैं और केस सीरीज में ग्रुप ऑफ पीपल लिया जाता है। यहां पर क्या रहेगा, एक इंडिविजुअल पेशेंट की बात रहेगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो सीरीज है, यानी कि यहाँ पे एक पेशेंट ना लेकर के हम यहाँ पूरा ग्रुप ले लेते हैं, उसका पूरा हम स्टडी करेंगे तो वो बन जाएगा हमारा केस सीरीज, ठीक है। इसकी फाइंडिंग्स आ सकती हैं, केस सीरीज हो गया। Then cohort studies. Cohort studies क्या होता है? The modern definition of a cohort in a clinical study is a group of people with defined characteristics. Defined characteristics, हम लोग ग्रुप ऑफ पीपल ले लेंगे। मान लो एक ग्रुप ऑफ पीपल ले लिया हमने, स्मोक करता है, एक बिना स्मोक वाला, एक जिनका बीपी हाई है, एक जो नमक ज्यादा खाते हैं। तो डिफाइंड कैरेक्टरिस्टिक्स हमने ग्रुप बना लिए, हु आर फॉलोड, जिनको फॉलो किया जाएगा in order to determine the health related outcome. और फिर जो हेल्थ से रिलेटेड उनके जो परिणाम होंगे वो हम लोग क्या करेंगे, रिसर्च करेंगे। अब एक बड़ा कॉमन सर्च करोगे तो मिल जाएगा फ्रेमिंघम हार्ट स्टडी, ठीक है ना, एक ये रिसर्च हुई थी, is an example of the use of cohort study to answer an epidemiological question, ठीक है ना। एक क्वेश्चन था और क्वेश्चन क्या था देखो यहां समझ में आएगा। The study found high blood pressure and high blood cholesterol to be major risk factor for cardiovascular disease. जितनी भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज हैं उसमें high BP and high blood cholesterol सबसे बड़े फैक्टर हैं। अगर इनको हम कम कर लें, कंट्रोल कर लें, तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज में बहुत ज्यादा क्या आ सकती है, भारी मात्रा में कमी लाई जा सकती है। तो this is the Framingham. Question ये रहा होगा कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज को लेकर के, तो उन्होंने जब रिसर्च करी, अपना पाया, वही किया होगा, क्या किया होगा, ग्रुप ऑफ पीपल जिनको प्रॉब्लम है उनको लिया होगा, तो क्या पाया, जिनके अंदर हाई बीपी और हाई कोलेस्ट्रॉल ज्यादा था उनको कार्डियोवास्कुलर डिजीज होने के चांसेस क्या थे, सबसे ज्यादा पाए गए। इसी तरीके से एक और हमारा सबसे ज्यादा रिलायबल होता है, another example of cohort study that has been ongoing for many year, चल रही है, नेशनल चाइल्ड डेवलपमेंट स्टडी। बड़ी अच्छी स्टडी है ये, कभी डिटेल में पढ़ोगे इसको, बड़ी मतलब है ना, क्या क्या मतलब विदेशों में देखो क्या क्या चीजें होती रहती हैं, एक तो वो हो गया, ये बड़ी मस्त चीज है। द मोस्ट वाइडली, सबसे ज्यादा research of the British birth cohort studies, ठीक है ना, ब्रिटिश में है ये, by following you throughout your life. यहाँ पे क्या पूरी जिंदगी आपको एनालाइज किया जाएगा, पैदा होने से लेकर के बड़े होने तक, throughout your life. Researchers are able to understand, वो जानना चाहते हैं, क्या अंडरस्टैंड होना चाहते हैं, how our experience as a children affect how we turn out as a adult.
है ना। एक बच्चा जो होता है, अब बच्चा, एक बच्चा यानी कि हम कई बार देखते हैं ना, एक ही परिवार से दो बच्चे हैं, एक बन गया चोर, एक बन गया पुलिस। क्या हो गया आखिरकार ऐसा उनकी परवरिश में? एक ही, दोनों के माँ बाप एक ही थे, दोनों की पिटाई बराबर पड़ती थी, दोनों के संसाधन बराबर थे, क्या हो गया ऐसा? तो ये जानना चाहते हैं क्या चीज अफेक्ट कर गई कि जिसने उसको जब अडल्ट बनाया तो वो चीज उसकी बदल गई। How different areas of our life such as health, wealth, family, education and employment are linked. किस तरीके से हमारी जिंदगी में सच है, हमारी जो हेल्थ है, वेल्थ है, फैमिली है, एजुकेशन है, एम्प्लॉयमेंट है, लिंक्ड है, ये किस तरह जुड़ी हुई है और किस तरीके से आपस में इंटरकनेक्टेड है। How these aspects of life vary for people from different walks of life. ये जो पहलू है जिंदगी के जो और जो है ना, वो किस तरह से क्या करते हैं, बदल जाते हैं जो अलग-अलग तबके से जो लोग हैं उनके लिए। तो ये कहीं ना कहीं स्टडी है, ठीक है ना, और इसी में कहीं ना कहीं क्या इंक्लूड होती है अपनी मेडिसिन का जो पार्ट इंक्लूड हो जाता है। तो ये कहीं ना कहीं कोहोर्ट स्टडी है, ठीक है ना, किस तरीके से ग्रुप ऑफ पीपल का चल, लेके चलते हैं हम लोग। तो एक एग्जांपल हमारे पास फ्रेमिंघम का था, दूसरा क्या है एनसीडीएस का है। आगे आते हैं randomised clinical trial. Randomise, random, यहाँ पे क्या होता है, रैंडम होता है। रैंडम क्या होता है, हम लोग जो अलग-अलग रैंडम पीपल को लेकर के रैंडम ग्रुप में अलॉट कर देते हैं, ठीक है। RCT in clinical research typically compares a proposed new treatment. यहां पर होना क्या है, एक जो नया ट्रीटमेंट हमने सोचा है, एक पुरानी बीमारी थी उसके लिए एक ट्रीटमेंट चल रहा था, अब हमने क्या किया, एक नया ट्रीटमेंट सोचा जो हमको लगता है कि बहुत बेटर है पुराने वाले ट्रीटमेंट से, तो कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पर वही करते हैं हम लोग, कंपेयर करते हैं प्रपोज्ड न्यू ट्रीटमेंट, जो नया ट्रीटमेंट सोचा है, against an existing standard of care. जो पहले से एक ट्रीटमेंट का, केयर का एक स्टैंडर्ड एग्जिस्ट कर रहा है, उससे हम कंपेयर कराएंगे नए को। These are then termed as experimental and control treatments respectively, ठीक है ना। तो जो नया वाला है उसको एक्सपेरिमेंटल बोला और जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था उसको हमने कंट्रोल ट्रीटमेंट बोला, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारे पास क्या आ गया, रैंडमाइज्ड क्लिनिकल ट्रायल ये होता है इसके अंदर। अब देखो इसके अंदर रैंडमाइज क्या चीज है। A randomized clinical trial is one that uses randomization when allocating people to different group of the study. हम पीपल को ऐसा नहीं है किसी मतलब 100 लोग हैं रैंडमाइज, किसी को भी 10 को लेकर के इधर डाल देंगे, 10 को लेकर के इसमें डाल देंगे, 10 को लेकर के इस ग्रुप में डाल देंगे, ठीक है। और फिर अलग-अलग क्या करेंगे, ट्रीटमेंट के हिसाब से उनको हम लोग स्टडी करते हैं। This means that the treatment, uh, groups are chosen by chance. जो ग्रुप होते हैं वो बाय चांस चूज किए जाते हैं, ऐसा नहीं कि अच्छा ये सब बूढ़े बूढ़े हैं इनको एक तरफ कर लो, ऐसा नहीं होगा। Using a formal system and each participant has an equal chance of being selected to each group. कोई भी पार्टिसिपेंट किसी भी ग्रुप में जा सकता है, उसमें कोई भी हमने भेदभाव नहीं किया हुआ है, ठीक है ना। तो रैंडमाइज है और क्लिनिकल ट्रायल तो क्लिनिकल ट्रायल होते ही हैं अपने, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। पुरानी टेक्निक और नई टेक्निक जो लाना चाहते हैं उनको कंपेयर करना है उनको।
देन आता है मेटा एनालिसिस, ठीक है ना। मेटा एनालिसिस हम लोग कह सकते हैं जो हम लोगों ने सब कुछ कर लिया, फिर उसको हम लोग क्या करेंगे, डिटेल एनालिसिस करके सारा उसके अंदर मैथमेटिक्स और वो सब लगा करके उसको डिटेल एनालिसिस करके निष्कर्ष निकालेंगे हम लोग। Meta analysis is systematic statistic based, है ना, देखो स्टैटिस्टिक बेस्ड रिव्यू होता है ऑफ डाटा डेट कंट्रास्ट। जो डाटा आ गया हमारे पास ऊपर के, हम लोग रिसर्च कर करके उसकी एनालिसिस कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। Systematic statistic based review of data that contrast and combines, जो काफी अलग होती है, ठीक है, और combine the result from different but related studies. अलग अलग स्टडी जो कि अलग अलग है बट आपस में रिलेटेड होती हैं, ठीक है ना। यानी कि मान लो हार्ट के ऊपर ही चल रहा है, एक अलग है, ये अलग है, ये अलग है, अलग अलग तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। तो कॉमन क्या चीज आ गई, हार्ट आ गया, related studies in an attempt to identify pattern, है ना। हमको यहाँ क्या फाइंड करना है, पैटर्न फाइंड करना है, किसी खास चीज का दवाई देने का तरीका हो सकता है। डिसएग्रीमेंट, क्या चीज है जो नहीं करनी है, and other relationship across multiple studies, है ना, और कुछ और चीजें हैं कि उनके बीच में आपस में क्या रिश्तेदारी है, ठीक है। अब meta analysis can support a stronger conclusion than any individual study. जो मेटा एनालिसिस होती है, क्योंकि पूरा ग्रुप का ला करके जो था कंक्लूजन उसको हमने स्टडी की है, ये क्या है, सपोर्ट करता है स्ट्रॉन्गर कंक्लूजन। इसका कंक्लूजन काफी मजबूत होता है compare to any individual study. जो एक स्टडी करते हैं उसका निष्कर्ष निकालते हैं वो नहीं। मेटा में क्या था, अलग अलग डिपार्टमेंट की स्टडी को मिला करके हमने एक करके फिर उसकी एनालाइज किया है। But may be flawed because of publication bias, but हाँ गलत हो सकती है पब्लिकेशन बायस। जब उसको पब्लिक किया जाएगा, पब्लिश किया जाएगा, वहां पर अगर किसी ने अपना दिमाग लगा दिया एक्स्ट्रा, तो वो जो कंक्लूजन है वो क्या हो जाएगा, बायस्ड हो जाएगा, उसमें भेदभाव हो सकता है। तो this is the meta analysis, जहां पे हम लोग अलग अलग फील्ड की डाटा को लेकर के कंपेयर करा देते हैं, ठीक है। ये तो हो गया अपना एविडेंस बेस के जो लेवल थे हमारे वो थे। एक चीज और होती है जिसको हम बोलते हैं आउटकम रिसर्च। ये थोड़ा सा अलग है, ठीक है, लेकिन देखो ये भी काम में आता है। क्या है आउटकम रिसर्च? अब आउटकम समझ में आ रहा होगा, जो आउटकम आ गया है, जो रिजल्ट आ गया, अब हमको उसके रिसर्च करना है। Outcome research studies the end result. ये किसको रिजल्ट, अ, स्टडी करता है? End result of medical care. जो हमने पेशेंट का ट्रीटमेंट किया, अंत में क्या आया निष्कर्ष। मतलब हमने छह महीने ट्रीटमेंट किया, अंत में क्या आया, ठीक हुआ नहीं हुआ, कंडीशन बद से बदतर हो गई, या कुछ पार्ट उसका रह गया अभी ठीक करने के लिए, ठीक है ना। एक छह महीने का कोर्स था, छह महीने में ठीक नहीं हुआ, हमको उसको और तीन महीने बढ़ाना पड़ा, उसका निष्कर्ष क्या आया। The effect of the health care process on the health and wellbeing of patient. यहाँ पे हम लोग देखते हैं इफेक्ट क्या आ रहा है, जो हमारी हेल्थ केयर प्रोसेस हमने दी उसको, मेडिसिन से लेकर हर एक चीज से लेकर के, उसका इफेक्ट क्या आया एक पेशेंट के ऊपर। Clinical outcome research seek to monitor, जो रिसर्च, जो क्लिनिकल आउटकम है उसको रिसर्च करना है ताकि हम लोग मॉनिटर कर सकें, समझ सकें, अंडरस्टैंड, इंप्रूव कर सकें।
है ना, इंपैक्ट ऑफ मेडिकल ट्रीटमेंट, है ना। जब हम लोग उसके आउटकम को समझेंगे, रिसर्च करेंगे, तभी तो मॉनिटर होगा कि ये सब क्या हुआ, कैसे हुआ, समझ पाएंगे और इंप्रूव कर पाएंगे कि अच्छा अब जो केस आएगा उसमें ये सब गलतियां नहीं करनी है। ऑन ए स्पेसिफिक पेशेंट और पॉपुलेशन, ठीक है, मेडिकल ट्रीटमेंट जब करते हैं हम किसी खास पेशेंट पे या पॉपुलेशन पे। It describe, it describes research that is concern with the effectiveness of, ये जो ये डिस्क्राइब करता है रिसर्च जो कंसर्न करती है, ताल्लुक रखती है effectiveness of public health intervention and health services, the outcome of these services, ठीक है ना। तो है क्या, ये किससे ताल्लुक रखता है कि कितना इफेक्टिव पब्लिक हेल्थ के ऊपर क्या असर पड़ेगा और उसमें जो पब्लिक हेल्थ इंटरवेंशन है ना, with the effectiveness of public health intervention and health services, जो हेल्थ सर्विसेज है और पब्लिक की जो हेल्थ है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं जो आउटकम रिसर्च होगी उसके वजह से इन दोनों चीजों पे क्या क्या पड़ने वाला है, अफेक्ट पड़ने वाला है पब्लिक की हेल्थ पर और जो हेल्थ सर्विसेज हैं दोनों पर, ठीक है ना, क्या हेल्थ सर्विस देनी है, क्या रखनी है। Attention is frequently focused on the clinical end point, जो क्लिनिकल एंड पॉइंट होता है, अंत में क्या निष्कर्ष आया उसके ऊपर ज्यादा फोकस किया जाता है। Most relevant to the patient और पॉपुलेशन, ठीक है, पेशेंट कर लो चाहे पॉपुलेशन कर लो, उसमें हम लोग चाहे तो पूरी पॉपुलेशन का रिसर्च कर लेंगे, पूरी पॉपुलेशन में जो हमारे पास आया डाटा या किसी एक पेशेंट पे। Such end point could be quality of life, वो जो निष्कर्ष निकल के आया है वो क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या करेगा, एक तरह से डिसाइड करता है। आउटकम्स रिसर्च में also focus on effectiveness of health care delivery. Outcome research जो निकल के आई है कहीं ना कहीं वो हेल्थ केयर डिलीवरी के इफेक्टिवनेस, कितना इफेक्टिव रही जो हमने हेल्थ केयर डिलीवरी दी, with measure such as cost effectiveness, अब उसमें यह भी देखा जाएगा कि कितना कॉस्ट इफेक्टिव रहा, हेल्थ स्टेटस क्या रहा, and disease burden, the impact of the health problem क्या पड़ा आखिरकार, तो ठीक तो हो गया वो, लेकिन उस डिजीज का क्या इंपैक्ट पड़ गया हमारे पेशेंट के ऊपर, कमजोर हो गया है, ठीक है ना, कंगाल हो गया है, क्या हो गया है। अब आउटकम रिसर्च में और EBM में क्या अंतर है? Outcome research is not the part of EBM, ये आखिरी का जब रिसर्च आ गया, EBM में क्या होता है, हमें अप्लाई करना है। आउटकम रिसर्च क्या है, अंत होता है ये, ठीक है ना। तो इसको चाहो तो कट लगा सकते हो, बट यहां पे हमें डिफरेंस समझना जरूरी है। आउटकम रिसर्च एक अलग बात है और EBM एक अलग बात है। The main focus of EBM is providing the best care to the patient. जब इलाज चल रहा है हमें तब उसको बेस्ट केयर करना है according to clinical evidence and experience. The main focus of outcome research is pre defined end point. हम ये चेक करते हैं, ये जो हम लोगों ने इसको किया, जो रिसर्च का आउटकम आया, जो हम सोच रहे थे वो आया कि नहीं आया, और नहीं आया तो फिर क्यों नहीं आया। बात समझ में आ गई, ठीक है ना। तो outcome research is different, EBM is different. आगे आते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, importance of EBM. EBM gives physician a way to keep up with the evidence based protocol, है ना। कहीं ना कहीं क्या रखता है, फिजिशियन को अप टू डेट रखेगा कि एविडेंस बेस्ड प्रोटोकॉल क्या है, आपको यही फॉलो करने हैं। EBM enable health care team, health care team को इनेबल बनाती है, सक्षम बनाती है टू मेक पर्सनलाइज्ड डिसीजन। उन सबको देखते हुए जो हेल्थ केयर टीम होती है अपने पर्सनल डिसीजन ले पाती है कि अब हम लोग पेशेंट को कैसे ठीक करेंगे बेस्ड ऑन ग्लोबल एविडेंस, ठीक है ना। वो जब डिसीजन होते हैं किसके आधार पर लिए जाते हैं, जो ग्लोबली एविडेंस है उनको उन्होंने पढ़ा और उसके आधार पर क्या किया, उन्होंने अपने डिसीजन लिए। EBM creates greater transparency and accountability, है ना। इसमें क्या रहती है, ट्रांसपेरेंसी ज्यादा रहेगी और अकाउंटेबिलिटी, है ना, अकाउंटेबिलिटी होती है, जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है। EBM improves quality of care and outcome. अब देखो EBM इंप्रूव करती है क्वालिटी ऑफ केयर और आउटकम को भी इंप्रूव करती है, आउटकम रिसर्च, ठीक है ना। तो आउटकम यानी कि जो उसका फाइनल जो रिजल्ट आएगा उसको भी इंप्रूव करेगा और क्वालिटी ऑफ लाइफ को भी इंप्रूव करती है। तो मन से बना के लिख सकते हो EBM करेंगे तो क्या क्या चीजें फायदे होने वाली हैं। लिमिटेशंस क्या है, पहला है टाइम कंज्यूमिंग। भाई रिसर्च पढ़ोगे दस, टाइम खर्च होगा, इतना टाइम होता नहीं है, पेशेंट अभी आया हुआ है, ठीक है ना, तो ठीक है। Require access to medical literature. अब यहां पर आपको जो मेडिकल लिटरेचर, पूरी दुनिया में जो मेडिकल लिटरेचर है उनका एक्सेस होना चाहिए, आप उनको पढ़ सको। Require some knowledge of statistic. अब आपने अगर जो दस तरीके के मान लो एक दो करते करते दस रिसर्च पढ़ी हैं, तो आप इसके इनके जो आउटकम आएगा उसको लिख करके उसके ऊपर क्या लगाओगे, स्टैटिस्टिक लगा करके बेस्ट रिजल्ट निकालने की कोशिश करोगे। थोड़ी सी कहीं ना कहीं मैथ लग जाती है, करना पड़ता है ये, ठीक है ना। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा झंझट वाला काम हो जाता है। पब्लिकेशन बायस, जो रिसर्च को पब्लिश कर रहा है वहां पर थोड़ी सी बायसिंग हो सकती है, मतलब उसमें हस्तक्षेप हो सकता है, भेदभाव हो सकता है, रिसर्च को थोड़ा सा टेम्पर किया जा सकता है। तो ये सारे इसकी लिमिटेशंस हैं, बात बाकी सब ओके है। आज की डिमांड है EBM, ठीक है ना। तो ये सारा क्या था हमारे पास, EVIDENCED BASED MEDICINE थी। और अब हम लोग जान लेते हैं अपने माइंड Nurture के रिसर्च के बारे में, है ना, कि माइंड Nurture से आप लोगों को, यानी कि माइंड Nurture ऐप जो कि लॉन्च हो चुका है, गूगल प्ले स्टोर पे आ चुका है, उससे आप लोग किस तरीके से आ, स्टडी करके और किस तरीके से एग्जिट एग्जाम में और d pharm के एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे dpharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only forty percent marks चाहिए, सबको पता है, सौ में से सबको कितना चाहिए, चालीस नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर वन किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर टू खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number one plus chapter number two का, फिर चैप्टर थ्री मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा one plus two plus three, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा one plus two plus three, मान लो तेरह चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन नाइन्टी फाइव परसेंट उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है ट्वेंटी थर्टी परसेंट तैयारी करके भी, तो चालीस परसेंट यानी कि चालीस नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा इस एग्जाम को टारगेट करके होगी।
ठीक है ना, जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी। यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है। महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.